खबरों का लन्च बॉक्स।
नमस्कार, Radio Money9 पर आप सुन रहे हैं खबरों का लन्च बॉक्स। मेरा नाम है अमन गुप्ता। आज के बुलेटिन बताएंगे आपको कि आने वाले समय में कितना सस्ता हो सकता है सीमेंट, आपके क्रेडिट कार्ड के खर्च पर आय विभाग रख रहा है नजर, और क्या दिल्ली मेट्रो में सफर के लिए नहीं खरीदना होगा टोकन। इसके अलावा बात करेंगे बिजनेस और फाइनेंस से जुड़ी कई और खबरों की। तो शुरू करते हैं खबरों का लन्च बॉक्स। मकान बनाने वालों के लिए अच्छी खबर, चालू वित्त वर्ष में मांग मजबूत रहने के बावजूद तीन फीसदी तक सस्ता हो सकता है सीमेंट। रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने कहा, सीमेंट उत्पादन में कच्चे माल के तौर पर इस्तेमाल होने वाली सामग्री के दाम घटने से कीमतों में आएगी गिरावट। पिछले वित्त वर्ष में तीन सौ इक्यावन रुपये प्रति बोरी के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंची थी सीमेंट की कीमत। प्रतिस्पर्धा बढ़ने से अब कीमतों में आएगी नरमी। इस साल तीन फीसदी तक घट सकते हैं सीमेंट के दाम। विदेश में क्रेडिट कार्ड से खर्च की देनी होगी जानकारी। आयकर विभाग विदेश में क्रेडिट कार्ड से होने वाले खर्च के स्रोत पर कर संग्रह यानी टीसीएस लागू करने पर कर रहा है विचार। विदेशों में क्रेडिट कार्ड से किए जाने वाले खर्च का ब्यौरा तय समय के भीतर जारीकर्ता बैंक को देने का किया जाएगा प्रावधान। अगर विदेश में खर्च की गई राशि पढ़ाई या चिकित्सा के लिए हुई है तो उस पर पाँच फीसदी लगेगा टीसीएस, जबकि अन्य उद्देश्यों के लिए खर्च पर वसूला जाएगा बीस फीसदी टीसीएस। अनचाहे कॉल्स रोकने के लिए व्हाट्सएप लेकर आया नया फीचर। व्हाट्सएप पर अनजान नंबरों से आने वाले स्पैम कॉल से अब लोगों को नहीं होगी कोई समस्या। इस नए फीचर को एक्टिवेट कर यूजर्स स्पैम कॉल को कर सकेंगे म्यूट। फोन में व्हाट्सएप के नए अपडेट में इस फीचर को किया जा सकता है एक्टिवेट। कंपनी ने प्राइवेसी चेकअप का भी दिया है अपडेट, जो यूजर्स को ऐप के सभी प्राइवेसी टूल्स के बारे में बताएगा और उन्हें चेकअप का भी देगा ऑप्शन। मेट्रो में सफर के लिए नहीं खरीदना होगा token. Delhi metro rail corporation शुरू करने जा रहा है क्यूआर कोड आधारित टिकट सिस्टम। यात्रियों को विंडो से टिकट खरीदने में लगने वाले समय की होगी बचत। डीएमआरसी क्यूआर कोड आधारित टिकट सिस्टम शुरू करने के है अंतिम चरण में। क्यूआर कोड सिस्टम यात्रियों को मोबाइल फोन का उपयोग कर मेट्रो स्टेशन में प्रवेश करने पर बाहर निकलने की देगा अनुमति। डीएमआरसी कर रहा है इस सिस्टम का भी परीक्षण। नया सिस्टम इसी महीने जून अंत तक लॉन्च करने की है योजना। थर्ड पार्टी मोटर इंश्योरेंस की कीमतों में नहीं होगा इस बार इजाफा। सड़क परिवहन मंत्रालय के ड्राफ्ट प्रस्ताव में 2023-24 के लिए प्रीमियम बढ़ाने का नहीं है प्रस्ताव। मंत्रालय जल्द ही इंश्योरेंस कंपनियों के साथ करेगा बैठक। जल्द आएगा इस प्रस्ताव पर अंतिम फैसला। थर्ड पार्टी प्रीमियम न बढ़ने से वाहन मालिकों को मिलेगी थोड़ी राहत। भारत में प्रत्येक वाहन के लिए थर्ड पार्टी इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदना है अनिवार्य। म्यूचुअल फंड योजनाओं में SIP के जरिए होने वाले निवेश में बंद होने वाले खातों की संख्या मई में मासिक आधार पर सात पॉइंट चार फीसदी बढ़ी। मई में बंद हुए चौदह लाख उन्नीस हजार खाते। नए SIP खातों का पंजीकरण भी अप्रैल के उन्नीस लाख छप्पन हजार से बढ़कर मई में हुआ चौबीस लाख सत्तर हजार। SIP खातों को बंद करने की सुविधा ऑनलाइन है उपलब्ध। इस वजह से बढ़ी है पुराने खातों को निरस्त करने की संख्या। निवेशकों ने म्यूचुअल फंड में अपना पैसा लगाना रखा जारी। मई में SIP में निवेश रहा चौदह हजार सात सौ उनचास करोड़ रुपए। मई में निवेश बढ़ने से SIP के तहत एयूएम बढ़कर हुआ सात लाख तिरपन हजार करोड़ रुपए।
मानसून में देरी की वजह से खाद्य पदार्थों की कीमत में हो रहा है इजाफा। चावल और इससे बनने वाले पोहे और मुरमुरे की कीमत पाँच से पंद्रह फ़ीसदी बढ़ी। पिछले पंद्रह दिनों में ज्वार और बाजरा की कीमतों में हुई है भारी बढ़ोतरी। मानसून में देरी से खरीफ फ़सलों की बुआई में हो रही है देरी। सरकार के कदम उठाने के बाद भी गेहूँ और दालों के दाम अभी भी बने हुए हैं ऊंचाई पर। कई राज्यों में मानसून अभी भी बना हुआ है कमज़ोर। मनरेगा स्कीम को पूरी तरह से बदलने की चल रही है तैयारी। सरकारी पैनल ने की योजना में बड़े बदलाव की सिफारिश। 7,245 ब्लॉक में से पानी की कमी वाले ढाई हज़ार ब्लॉक और अत्यंत गरीबी वाले एक हज़ार ब्लॉक में होगा मनरेगा के तहत काम। सरकारी पैनल ने की भारत के सबसे गरीब ब्लॉक को मनरेगा से जोड़ने की सिफारिश। मनरेगा के सत्तर फ़ीसदी फंड का उपयोग उनचास फ़ीसदी ब्लॉक में करने का दिया गया सुझाव। इससे देश में गरीबी कम करने में मिलेगी मदद। एक जुलाई से 24 फुटवियर उत्पादों के लिए लागू होंगे गुणवत्ता मानक। जूते, चप्पल जैसे फुटवियर उत्पादों के बढ़ेंगे दाम। बड़े और मध्यम निर्माताओं को एक जुलाई से करना होगा अनिवार्य गुणवत्ता मानकों का पालन। चीन जैसे देशों से खराब गुणवत्ता वाले उत्पादों का आयात रोकने के लिए लागू किए जा रहे हैं मानक। एक जनवरी 2024 से छोटे फुटवियर निर्माताओं के लिए भी इनका पालन करना होगा अनिवार्य। इस समय सीमा में आगे नहीं दी जाएगी कोई और छूट। एयर इंडिया ने बोइंग एयरबस को दिया 470 विमानों की खरीद का ऑर्डर। इस साल फरवरी में, इस साल फरवरी में एयर इंडिया ने 70 बिलियन डॉलर के अपने इस सौदे का किया था ऐलान। पेरिस एयर शो में एयर इंडिया ने खरीद समझौते पर किए हस्ताक्षर। इसके अलावा इंडिगो एयरलाइन ने भी एयरबस को एक साथ 500 नैरो बॉडी विमानों के लिए एक बड़ा ऑर्डर देने का किया ऐलान। इंडिगो के ऑर्डर बुक में करीब 1000 विमान हो चुके हैं शामिल। साल 2030 से लेकर 2035 की अवधि तक होगी इन नए विमानों की आपूर्ति। तो खबरों के लंच बॉक्स में बस इतना ही। बिजनेस और Personal Finance से जुड़े हर अपडेट के लिए आप सुनते रहिए Radio Money9 और डाउनलोड कर लीजिए Money9 का मोबाइल ऐप। मैं हूं अमन गुप्ता। इस बुलेटिन को तैयार किया है आंचल चौधरी ने। चलता हूं, नमस्कार।
खबरों का लन्च बॉक्स।